प्रिया कलाप साथ काच की एक छोटी सी खाली बोतल के मुँपर पानी की कुछ बुन्दे लगाए और मुँप को सिक्के से ढग दे अब हाथों को आपस में रगड कर गर्म करे और आधे मिनट के लिए बोतल को हाथ से पकड़े आपको सिक्का नास्ता नजर आएगा सोची ऐसा क्यूं हुआ होगा या गैस का किस प्रकार का प्रसार है नियत आयतन पर प्रसार या नियत दाप पर प्रसार प्रश्न गैसों और द्रवों में केवल आयतन प्रसार ही क्यूं संभव है तीसरा भौतिक अवस्था में परिवर्तन उश्मा मिलने पर पदार्थ की अवस्था एक रूप से दूसरे रूप में परिवर्तित हो सकती है दिये गए चित्र का अवलोकन करें और उधारनों के साथ समझें क्रिया कलाप आठ एक बर्तन में बर्फ के कुछ टुकडे ले और थर्मा मिटर की मदद से इसका ताप नोट करें जैसे जैसे आप बर्फ को गरम करेंगे वह पिघलने लगेगी उसका ताप नोट करते रहें जब तक कि बर्फ पिघल नहीं जाती अब इस पानी को और गर्म करते रहिए और ताप नोट करते जाए जब यह पानी उबलने लगे और भाप में परिवर्थित होने लगे इसका ताप नोट करें अब अपने अवलोकन का ग्राफ बनाए क्या यह ग्राफ कुछ इस प्रकार दिखेगा? हमने देखा कि गर्म करने पर पदार्थ का ताप बढ़ता जाता है एक ताप पर पहुँचने पर पदार्थ की अवस्था में परिवर्थन हो ले लगता है और इस परिस्तिती में पदार्थ का ताप बढ़ना रुख जाता है ऐसा इसलिए होता है क्यूंकि गर्म करने पर प्राप्त की गई उश्मी उर्जा पदार्थ का ताप बढ़ाने के जगे अवस्ता परिवर्तन में वेह हो जाती है चूंकि यह दी गई अत्वा पदार्थ से ली गई उश्मा ताप रिद्धी में दिखाई नहीं पड़ती इसलिए इसे गुप तुश्मा latent heat कहते हैं गुप तुश्मा दो प्रकार की होती है पहला गलन की गुप तुश्मा latent heat of fusion जब एकांग द्रवमान के पदार्थ को उश्मा देने पर वो ठोस अवस्ता से द्रव अवस्ता में बदल जाता है तब इस प्रक्रिया में दी गई उश्मा की मात्रा गलन की गुपतुश्मा कहलाती है गुपतुश्मा को capital L से प्रदशित करते हैं इसका मात्रक कैलोरी प्रतिग्राम या किलो कैलोरी प्रति किलोग्राम है बर्फ के गलन की गुपत उश्मा 80 किलो कैलोरी प्रती किलोग्राम है अर्थात 0 डिगरी सेल्सियस ताप पर 1 किलोग्राम बर्फ को 0 डिगरी सेल्सियस के ही 1 किलोग्राम जल में बदलने के लिए 80 किलो कैलोरी उश्मा की आफशकता होती है यदि किसी पदार्थ का द्रवेमान M तथा गुपत उश्मा L हो तो एक निश्चित ताप पर पदार्थ द्वारा दी गई या ली गई उश्मा Q बराबर M गुणित L होती है द्रव से ठोस में बदलने के लिए समान मात्रा में उश्मा पदार्थ से ली जाती है दूसरा वाश्पन की गुपत उश्मा Latent Heat of Vaporization एकांग द्रवमान के द्रव को उसके क्वतनांग पर पूरी तरह गैस में परिवर्टित करने के लिए लगने वाली उश्मा को वाश्पन की गुपत उश्मा कहते हैं इस गुपत उश्मा को भी Capital L से प्रदशित करते हैं झाल झाल